Hello दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी John Wick फिल्म देखी and let me tell you very first, John Wick मेरे मुताबिक वो कैरेक्टर है जिसको लेकर माँ कहती है कि बेटे सो जा नहीं तो John Wick आ जाएगा। <laughs> यार अमेजिंग फिल्म सीरीज है यार। सो, ये फिल्म John Wick 2014 में रिलीज हुई थी एंड आज इससे पहले मैं इसे कई दफ़ा आई I mean mean, कई दफ़ा मैं इसे देख चुका हूँ। ऑल्दो जब भी कोई फिल्म का या किसी वेब सीरीज का अगला चैप्टर, सेकंड चैप्टर या अगला चैप्टर आता है तो मैं मेमोरीज़ को फ्रेश करने के लिए उसका पिछला पार्ट देखता हूँ। बट John Wick के लिए उसकी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि अब मुझे सब कुछ रटा हुआ है, सब कुछ पता है कब कहाँ कैसे क्या हुआ। John Wick है, पायरेट्स ऑफ कैरेबियन है एंड एक नाम और था, मिशन इम्पॉसिबल है एंड फास्ट एंड फ्यूरियस है। इन फिल्मों का जो जब भी अगला पार्ट आता है आएगा तो मुझे पिछला पार्ट देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने इन फिल्मों को इतनी दफ़ा देख रखा है कि एक एक शॉट एक एक डायलॉग मुझे रटा हुआ है। बट फिर भी अब क्योंकि ये John Wick है तो देखना तो बनता है। सो, ये सो जा बेटे John Wick आ जाएगा, ये लाइन मैंने इसलिए बोली क्योंकि इस फिल्म का जो कैरेक्टर है we go, वो अपने बेटे को जोसेफ को कुछ इस तरह से उसकी तारीफ, उसके बारे में इंट्रोडक्शन देता है कि John Wick वो कैरेक्टर वो कैरेक्टर है जिसने इतनी लाशें बिछाई थी कि जिसकी बुनियाद जो आज हम हैं, उसकी बुनियाद आज हम हैं। तो कुछ इस तरह से वो इंट्रोडक्शन देता है। एंड ये कैरेक्टर एक्चुअली ये जो फिल्म है John Wick, मेरे मुताबिक मैं ऐसा मानता हूँ कि ये दुनिया की इकलौती ऐसी फिल्म सीरीज है, मैं फिर से कहता हूँ फिल्म सीरीज है जिसमें इतना इस लेवल का इतना ताबड़तोड़ एक्शन हमें देखने को मिलता है। एंड पिछले पिछला जो इसका चैप्टर होता है उस और उसका जो अगला चैप्टर होता है उसमें एक कदम बढ़ के एक्शन हमें देखने को मिलता है। सो एंड दुनिया में बहुत सारी फिल्में हैं एक्शन से भरपूर हैं, लेकिन ये John Wick इस लेवल का एक्शन ही शायद ये इकलौती ऐसी फिल्म है जिसमें है हमें देखने को मिलता है। मेरे मुताबिक इस लेवल का एक्शन मैंने किसी भी फिल्म सीरीज में नहीं देखा। सो, भाई <clears throat> और ये इस फिल्म की जो दुनिया है, इसके जो रूल्स हैं, जो रेगुलेशंस हैं, जो चीज़ें हैं, वो इसी एक completely different out of the box extraordinary film बनाती है। यहाँ पर <clears throat> ये ये लोग हैं जो क्रिमिनल्स हैं, इनका जो आ, काम करते हैं, जो जो आ, इनका जो आ, वो जो कॉन्टिनेंटल होटल है, इनके रूल्स हैं कि उस होटल में ये लोग धंधा नहीं कर सकते।
अगर धंधा करेंगे, गोलीबारी होगी, किसी को मारेंगे उस कॉन्टिनेंटल की ज़मीन पे, उस होटल की ज़मीन पे, तो वो उस बंदे का मरना तय है। उसे कोई तब तक नहीं बचा सकता जब तक उसके ऊपर कॉन्टिनेंटल का जो जो आका है उनका हाथ ना हो, तब तक उसे बचाना नामुमकिन है। सो इसके जो रूल्स हैं, जो दुनिया है, जिस तरह से इसे लिखा गया है, प्रेजेंट किया गया है, वो चीज़ आउटस्टैंडिंग है। एंड यहाँ पर कागज़ वाले नोट नहीं चलते, गोल्डन सिक्के चलते हैं इस दुनिया में सर्वाइव करने के लिए। इन लोगों को आ, किस अब जैसे फॉर एग्जांपल एक शॉट था जब John Wick कई लोगों को मार देता है तो वो डिनर रिजर्वेशन ऑर्डर करता है आ, और वो उन लोगों को आ, वो गोल्डन सिक्के देता है आ, उन बॉडीज को ठिकाने लगाने के लिए। तो दुनिया बिल्कुल अलग है। एंड अगर आपने ये फिल्म देखी है तो आप समझ रहे होंगे मैं जो भी कह रहा हूँ, अगर नहीं देखी तो देखना तो तब आपको मेरी बात समझ में आएगी। एंड कहानी इसकी, इस फिल्म की कुछ यूँ है कि एक कैरेक्टर है जिसका बाप ऑलरेडी या कुछ बड़े धंधों में है, कुछ दो नंबर वाले धंधों में है, तो वो आ, बस यूँ ही एक कार उसे पसंद आ जाती है, John Wick की कार मस्टैंग, तो वो खरीदने के लिए बोलता है, John Wick मना कर देता है। तो वो जोसेफ बीगो का बेटा, वो John Wick के घर जाता है, उसके कुत्ते को मार देता है एंड वो कार चुरा लेता है। एंड वो कुत्ता John Wick की जो वाइफ थी जिसकी मौत हो चुकी है, उसकी दी हुई आखिरी निशानी थी। तो वो पर्सनली वो हिट हिट हो जाता है उसको, पर्सनली <clears throat> उसको फील हो जाता है। तो भाई वो बदला लेने बदला लेने निकलता है एंड जो लाशें वो बिछाता है वो कमाल की चीज़ थी। I mean इस फिल्म का जो एक्शन है वो आउटस्टैंडिंग है, बेहतरीन एक्शन है। इसका जो कॉम्बैट सीक्वेंसेस है वो आउटस्टैंडिंग है, गजब के हैं, बेहतरीन है। एंड इसके जो गन शॉट्स हैं वो कमाल के हैं, बेहतरीन हैं। मतलब मुझे अभी नाम याद नहीं आ रहा जिस फिल्म में मैंने इस लेवल का एक्शन, इस लेवल के गन शॉट्स, कॉम्बैट सीक्वेंसेस देखे हों, इस वक्त मुझे याद नहीं आता, बट हो सकता है कुछ फिल्में हों, फॉर एग्जांपल डेयर डेविल में कॉम्बैट सीक्वेंसेस बहुत अच्छे हैं। और जो दूसरा एक्शन है इस फिल्म का वो भी कमाल का है। तो भाई एक्शन के मामले में ये फिल्म बेहतरीन है, मेरी देखी हुई मुझे जो नाम याद है उनमें से बेहतरीन है। Although Mission Impossible film series भी कमाल की है, लेकिन वहाँ पे इस लेवल के गन शॉट्स नहीं हैं। वहाँ पे स्टंट है, फास्ट एंड फ्यूरियस है, वहाँ पे भी स्टंट है, वहाँ पे उन फिल्मों में गन शॉट्स नहीं हैं। सो ये John Wick इस दुनिया की मेरी कुछ चुनिंदा सब मोस्ट फेवरेट फिल्म सीरीज में से एक है। ये वो फिल्में हैं जिनमें कई दफ़ा देख सकता हूँ, बार बार देख सकता हूँ एंड मैं बोर नहीं होता, पकता नहीं हूँ। एंड ये फिल्में, इन फिल्मों की अगर मैं नाम लूँ तो वो सबसे ऊपर कौन सी आएगी, नीचे कौन सी आएगी, इसके बारे में मुझे मैं नहीं बता पाऊँगा। एंड पायरेट्स ऑफ कैरेबियन है, मिशन इम्पॉसिबल है, John Wick है, मार्वल की वो फिल्में जो इन्फिनिटी वॉर है, एंड गेम है, एंड एक नाम और याद आ रहा था, ये the dark night है। तो ये कुछ एंड वन मोर अंडरवर्ल्ड। तो ये वो वाली फिल्में हैं जिन्हें मैं कितनी भी बार देख लूँ मैं पकता नहीं, मैं बोर नहीं होता। ये मेरी चुनिंदा मोस्ट फेवरेट फिल्में हैं। <clears throat> तो कहानी के बारे में ज़्यादा बताने के लिए नहीं है एंड ना ही मैं बताऊंगा क्योंकि ये स्पॉइलर फ्री review है। मैं स्पॉइलर फ्री देता हूँ तो ये भी वही है। सो ये फिल्म इतनी बार देख चुका हूँ एंड आज मैंने इसे देखना शुरू किया एंड ये पहली बार है जब मैं john wick का review कर रहा हूँ। तो हाँ, इतनी बार देखने के बावजूद भी आज जब मैंने इसे देखना शुरू किया तो एक बार देखना शुरू करने के बाद जब तक ये ख़त्म नहीं होगी मैं अपनी जगह से हिला भी नहीं। पूरी तरह से एंगेजिंग हुक एंड बुक करके रखती है। हालांकि मेरे लिए ये उतनी ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं थी क्योंकि एक एक शॉट एक एक डायलॉग मुझे रटा हुआ है, तो मेरे लिए उतनी ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं थी। ऑल्दो एक्साइटिंग तो है, मज़ा आता है ऑफकोर्स इसे देखने में। एंड <clears throat> वही वही दो तीन चीज़ें इसकी आउटस्टैंडिंग हैं, ग्रेट हैं, जो इस फिल्म को दूसरों से अलग बनाती है, वो है इसकी दुनिया, इसका एक्शन। सो ये चीज़ें हैं यहाँ पे। कमाल की फिल्म है, बेहतरीन है। अगर आपने देखी है तो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखी तो भाई जाके देखो। ये फिल्म hindi में अवेलेबल है एंड ये फिल्म मैंने उस वक्त देखी थी अब जब John Wick चैप्टर 2 भी hindi में आ चुकी थी, 3 रिलीज होने वाली थी, तो तभी मैंने ये फिल्म देखी थी एंड ये मेरी उसी वक्त से फेवरेट हो गई थी। एंड 24 को वो फिल्म आ रही है John Wick Chapter 4, तो उसे देखने से पहले मैं बाकी फिल्मों का भी review करूँगा, मैं उन्हें देखूँगा क्योंकि ये मेरी, जैसा कि मैंने कहा, मेरी फेवरेट फिल्म है। सो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। एंड येस, एक्शन इसका अच्छा है ही, लेकिन <clears throat> इसका जो बीजीएम है, जो गाने हमें सुनने को मिलते हैं वो भी कमाल के हैं। I mean BGM तो बेहतरीन है इस फिल्म का, कमाल का बीजीएम है। एंड इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें हैं। And yes, one more thing, film के एंड साइड एक शॉट है जहाँ पे वो लोग john wick को <clears throat> poly polythene के बैग से मारने की कोशिश करते हैं, जबकि वो सीधी सीधी सर में गोली मार के भी उसे ख़त्म कर सकते थे। तो हो सकता है उसे टॉर्चर कर रहे हो, लेकिन ये थोड़ा john wick जैसे कैरेक्टर के लिए थोड़ा अटपटा सा लगता है। इस फिल्म में john wick एक, एक कह सकते हैं कि भूत है उन लोगों के लिए जिनसे उसकी दुश्मनी है। मतलब वो कहता है, <clears throat> बीगो अपने बेटे से कहता है कि john wick तुम्हें मारने आएगा क्योंकि तुमने john wick की आ, कार चुरा ली है, उसके कुत्ते को मार दिया है, तो john wick तुम्हें मारने आएगा एंड कोई कुछ नहीं कर सकता, तुम कुछ नहीं कर सकते। <clears throat> तो वो एक भूत की तरह है इस फिल्म में।
एंड जिससे सबकी फटती है, सब हर कोई उसे जानता है, कोई भी उसके रास्ते में टांग नहीं अड़ाता। तो इस तरह की चीज़ें हैं। एंड वो जो पॉलीथीन बैग वाली जो मैं बात कर रहा था, वो कुछ ऐसा था जिसे तुरंत ही निपटा देना चाहिए था। मतलब कोई इतना बड़ा रिस्क नहीं लेना चाहिए था कि धीरे धीरे तड़पा के टॉर्चर करके मारेंगे। एंड यहाँ पे एक और चीज़ है जो कॉम्बैट सीक्वेंसेस हैं इस फिल्म में, जब भी John Wick चाकू से मारता है किसी को तो वो इस तरह से चाकू मारता है जैसे हथौड़े से कील ठोकी जाती है। मतलब रख दिया, फिर ऊपर से हाथ मारता है, फिर मारता है, तब जाके वो चाकू घुसता है। तीन चार बार वो हाथ मारता है, तब जाके वो चाकू उसके सीने में या जहाँ भी वो मारता है वहाँ जाके घुसता है। तो ये चीज़ थोड़ी अलग थी, डिफरेंट थी। इस तरह से मैंने किसी को चाकू मारते हुए नहीं देखा। एंड ये आगे आगे की फिल्मों में भी कुछ ऐसे शॉट्स हैं। तो भाई फिल्म ये कमाल की है। एंड एक <clears throat> ये कैरेक्टर डेवलपमेंट पे मैं बात करना चाहता था, तो यहाँ पे John Wick की हमें बैक स्टोरी देखने को नहीं मिलती, उसके बारे में जानने को मिलता है कि वो आ, बाबा योगा <clears throat> boogie man था, जिसे बाबा योगा कहते थे, जिसे बूगी मैन को मारने के लिए भेजा जाता था। एंड उसने काफ़ी कुछ लाशें बिछाई थी। तो इस तरह की चीज़ें उसके बारे में, उसके अतीत के बारे में हमें जानने को मिलता है। उसने क्यों ये सब धंधे छोड़ दिए, शरीफों की ज़िंदगी जी रहा था, फिर चीज़ें बिगड़ गई, वो वापस से इस धंधे में आ गया। तो जानने को मिलता है, देखने को नहीं मिलता। एंड इसीलिए वो एक series आ रही है हाँ बूगी मैन, जिसमें हमें John Wick के अतीत के बारे में जानने को मिलेगा। सो भाई ये जो दुनिया है John Wick की, ये आउटस्टैंडिंग है, कमाल की है, बेहतरीन है। एंड जॉन इसीलिए John Wick 4 के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। सो 10 मिनट का review हो चुका है एंड मैंने काफ़ी कुछ बता दिया है, समझने वालों के लिए इतना भी काफ़ी है। एंड एक्टिंग, तो भाई Keanu Reeves, उन्हें मैंने पहली बार the matrix series में देखा था। हालांकि उस वक्त मुझे साइंस फिक्शन फिल्मों की जानकारी नहीं थी, मुझे पसंद नहीं आती थी। तो मेरे लिए जो उनका नोटेबल काम था, जो नोट करने लायक था, वो था John Wick. तो John Wick में ने John Wick में मैंने उन्हें दूसरी दफ़ा देखा था, लेकिन वहाँ से वो मेरे फेवरेट हो गए थे। सो यहाँ पे एक्टिंग उनकी अब बेहतरीन है, कमाल की है। एंड वो जो कैरेक्टर है we go, उसकी भी एक्टिंग अच्छी है। एंड उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, क्या नाम है उसका। <clears throat> सो एक्टिंग यहाँ पे कमाल की है। एंड एक चीज़ और है, ये उन फिल्मों में शुमार है जिसमें जिसमें आ, कोई हीरोइन, लीड हीरोइन नहीं है। जो थी वो ऑलरेडी मर चुकी थी फिल्म शुरू होने से पहले ही। तो केवल हीरो है यहाँ पे, कोई हीरोइन नहीं है। एंड यही चीज़ें यहाँ पे हैं। सो कमाल की फिल्म है। सो <clears throat> बाकी और कुछ तो बचा नहीं है, एक्शन है ही, बोल ही दिए मैंने। एंड ये आ, पूरी तरह से फास्ट पेस है, पूरी तरह से होकर बुक करके रखती है। एंड कमाल की फिल्म है। <clears throat> और सबसे बड़ी चीज़, ये वन मोर थिंग, इसकी जो राइटिंग है, जिस जैसा कि मैंने कहा इसकी दुनिया कमाल की है, तो इसकी इस फिल्म की जो राइटिंग है, जो दुनिया को उन्होंने रचा है, लिखा है, वो चीज़ बेहतरीन है, कमाल की है। एंड इसका जो ट्रीटमेंट है वो भी बेहतरीन है, आउटस्टैंडिंग है। सो बस यही चीज़ें हैं। एंड बारह मिनट का review हो गया, इससे ज़्यादा मुझे नहीं बोलना। So it's just a Three and half to four stars. चलिए वैसे मैं थ्री पॉइंट सेवन के करीब कुछ देना चाहता था, but round figure it's a four stars, it's four stars, that's my rating for John Wick. And हो सके तो yes one more thing, parental guidance, आप चाहें तो पूरी फैमिली के साथ बैठ कर इसे देख सकते हैं। हालांकि आ, कुछ जो गन शॉट से सीन्स हैं वहाँ पे थोड़ा वॉयलेंस है, तो उसका थोड़ा ध्यान रखें। बाकी यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं जो फैमिली के साथ ना देख पाएँ। सो हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट, लाइक या डिसलाइक करना इस वीडियो पे, अब फिर आपकी मर्जी है, आप लाइक करें डिसलाइक, रिएक्ट कर, रिएक्ट करें बस। एंड शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। This is NiteshAnand signing off.